Hello students, welcome back again to online classes. In our previous chapter, we are studied about combustion. Now our next topic is type of combustion. Combustion कितने टाइप का होता है? Bring a burning matchstick or a gas lighter near a gas stove in the kitchen. आपने क्या करना है, जब आप किचन में गैस जलाते हो, ठीक है, उसके पास क्या करना है, आपने माचिस से आपने गैस को जलाना है, ठीक है। Turn on the knob of gas stove, what do you observe. जब आप माचिस की तिली जलाओगे गैस के पास या स्टोव के पास, फिर उसका बर्नर आप ऑन करते हो, तो आप क्या ऑब्जर्व करते हो? We find that the gas burns rapidly and produce heat and light. हम क्या देखते हैं, जब हम जलाते हैं माचिस से गैस को, तो एकदम से जलना शुरू हो जाता है और उसमें से हीट और लाइट प्रोड्यूस होती है। Such combustion is known as rapid combustion. उसको हम क्या बोलते हैं? Rapid combustion. There are substance like phosphorus which burn in air at room temperature. कुछ एक ऐसे सब्सटेंस होते हैं जो जैसे फास्फोरस हो गया, जो रूम टेम्परेचर पे रख, burn in air at room temperature, जो रूम टेम्परेचर पे जलना शुरू हो जाते हैं, ठीक है। The type of combustion in which a material suddenly burst into flame without the application of any apparent cause called spontaneous combustion. कुछ एक ऐसे कंबशन होते हैं, मतलब मटेरियल होते हैं जो एकदम से ही फट जाते हैं और उसमें से फ्लेम निकलना शुरू हो जाती है बिना किसी मटेरियल के जिससे वो जले, ठीक है। उन्हें हम क्या बोलते हैं? स्पॉन्टेनियस कंबशन, जो एकदम से ही जलने लग जाते हैं बिना किसी उसके मीडियम के। जैसे गैस को जलाने के लिए हमें मैच स्टिक चाहिए, मैच बॉक्स चाहिए, वैसे ही अगर कोई सब्सटेंस बिना मैच बॉक्स के या फिर बिना किसी ऐसी चीज़ के जिससे आग लग सकती है जलना शुरू कर दे, तो वो कौन सा होता है हमारा? Spontaneous combustion. We generally have fireworks on festival days. देखो जब भी कोई फेस्टिवल होता है, हम लोग मतलब काम आग से कोई बहुत सारे काम ऐसे होते हैं। व्हेन ए क्रैकर लाइटेंड, जब हम किसी क्रैकर को यानी कि पटाखे को जलाते हैं, a sudden reaction take place with evolution of heat. एकदम से रिएक्शन होता है, ठीक है, और हीट प्रोड्यूस होती है। लाइट एंड साउंड, क्या क्या प्रोड्यूस होता है उसमें? Heat, light and sound. A large amount of gas formed in the reaction is liberate. इस रिएक्शन में क्या होता है? गैसेस भी प्रोड्यूस होती है। Such a reaction is called explosion. इस रिएक्शन को हम क्या बोलते हैं? एक्सप्लोजन। क्या होता है एक्सप्लोजन? जिसमें जब उसको बर्न करेंगे हीट, लाइट, साउंड और गैसेस प्रोड्यूस होंगी। Explosion can also takes place in pressure is applied on the cracker. ये जो एक्सप्लोजन होता है वो तब भी होता है जब क्रैकर्स के ऊपर प्रेशर अप्लाई होता है।
नेक्स्ट आता है हमारा फ्लेम। फ्लेम क्या होती है? फ्लेम को हम क्या बोलते हैं? ज्वाला। Observe an LPG flame, can you tell the colour of the flame? What is the colour of a candle flame? अब आपने एलपीजी गैस जलाई, मतलब आपने गैस जलाई, ठीक है, उसकी फ्लेम को आपने ऑब्जर्व करना है, क्या आप उसका कलर बता सकते हो? Recall your experience of burning a magnesium ribbon in class seventh. हमने क्लास सेवन्थ में एक एक्टिविटी की थी, मैग्नीशियम रिबन को जलाया था, ठीक है, उसको आपने देखना है। If you do not have experience of burning the remains remaining item in table 6.2, you can do that now. अगर आपके पास कोई एक्सपीरियंस नहीं है तो आपने क्या करना है, टेबल 6.2 ठीक है आपके पास है, उसमें कुछ मटेरियल्स आपको दे रखा है, उनको जलाना है, ठीक है, और फिर आपने ऑब्जर्व करना है। Record your observation and mention whether on burning the material form a flame और नॉट. आपने क्या करना है, अपनी ऑब्जर्वेशन को रिकॉर्ड करना है, इन सारे मटेरियल को जलाना है, फिर ऑब्जर्वेशन में लिखना है कि कौन सा मटेरियल फ्लेम के साथ जल रहा है और कौन सा विदाउट फ्लेम, ठीक है। जैसे आपके पास कैंडल है तो कैंडल को जब आप जलाओगे तो उसमें से फ्लेम निकलेगी, ठीक है। मैग्नीशियम को जलाओगे उसमें भी फ्लेम निकलेगी, कैम्फर को जलाओगे कपूर, उसमें से फ्लेम निकलती है, स्टोव को जलाओगे उसमें से भी फ्लेम निकलेगी, चारकोल को जलाओगे तो कभी कभार निकलेगी भी और या नहीं भी निकल सकती है। स्ट्रक्चर ऑफ अ फ्लेम, अब आपने देखना है कि फ्लेम का स्ट्रक्चर कैसा होता है। The substance which vaporise during burning gives flame. देखो ऐसे सब्सटेंस जो, जैसे हम उसको जलाएंगे वो वेपोराइज होंगे, ठीक है, उसे हम वो क्या करेंगे, फ्लेम प्रोड्यूस करेंगे। For example kerosene oil and molten wax rise through the wick and are vaporise during burning and form flames. जैसे केरोसिन का ऑयल हो गया, जैसे ये जलेगा तो ये मेल्ट होना शुरू कर देता है, मॉल्टन वैक्स वगैरह हो गई, ठीक है। ये क्या करेंगे, जैसे ये डर, जलेंगे तो ये फ्लेम प्रोड्यूस करेंगे। On the other hand does not vapour charcoal, देखो चारकोल में फ्लेम नहीं निकलती है। Does not charcoal on the other hand does not vaporise and so does not produce a flame. जो चारकोल होता है वो फ्लेम प्रोड्यूस नहीं करता है। In activity 6.5 could the vaporize of wax coming out of the glass tube be cause of the flame produce. अब ये जो एक्टिविटी 6.5 है ये आप खुद पढ़ोगे कि इसमें क्या है। देखो इसमें क्या है, एक कैंडल को जलाया गया है, ठीक है, मैस्टिक के थ्रू, और फिर देखा गया है कि उसमें से फ्लेम निकल रही है या नहीं निकल रही है।
Activity six point eleven figure. अभी देखो इधर क्या है, कैंडल को जलाया गया है, ठीक है। When the candle flame is steady, introduce a clean glass plate slides into the luminous zone of the flame. आपने क्या करना है, देखो कैंडल को जलाया है, उसके ऊपर एक स्लाइड रखी है, ठीक है। Hold it there with a pair of tongs और अबाउट टेन सेकेंड। उसके पास आपने क्या रखा है, एक ग्लास की स्लाइड ले रखी है, ठीक है। उसको आपने हुक से पकड़ के रखा है या फिर टंग से किसी भी चिमटे की हेल्प से, और उसको हमने कैंडल की फ्लेम के ऊपर लगाया हुआ है। इसको आपने क्या करना है, दस सेकेंड तक पकड़ के रखना है। Then remove it, what do you observe, और उसको फिर हटा देना है। आप क्या ऑब्जर्व करोगे? वैसे ही सिक्स पॉइंट टू में है। A circular blackish ring is formed on the glass plate slide. देखो जब हमने ग्लास प्लेट को, ग्लास स्लाइड को उसके ऊपर रखा है तो इसके ऊपर सर्कुलर ब्लैक कलर का कोई सर्कुलर सब्सटेंस आ जाएगा। It indicate the decomposition of unburnt carbon particle present in the luminous zone of the flame. ये जो ब्लैक कलर का सब्सटेंस आ गया है इसके ऊपर, इस ये क्या है हमारा कार्बन, कार्बन पार्टिकल है जो पूरी तरह से जले नहीं है। आपने देखा होगा जब भी हम कोई जलाते हैं फ्लेम, दिया जलाया है, ठीक है, उसके आसपास भी ब्लैक कलर का सब्सटेंस जम जाता है, ठीक है। वो क्या होता है, आधा जला हुआ कार्बन, बिना जला हुआ कार्बन, कार्बन के पार्टिकल होते हैं जो फ्लेम से निकलते हैं। Hold a thin long copper wire just inside the non luminous zone of flame for about thirty second. अब आपने क्या करना है, एक कॉपर की वायर को, तांबे की तार को लेना है और उसको आपने क्या करना है, नॉन ल्यूमिनस जोन पे लेके जाना है तीस सेकेंड के लिए। Notice that the portion of copper wire just outside the flame gets red hot. जब आप कॉपर वायर को हटाओगे तो क्या होगा, वो जो कॉपर वायर जिस पोर्शन को आपने फ्लेम के ऊपर टच किया है वो रेड कलर का हो जाएगा और बहुत ज़्यादा गर्म हो जाएगा। Does it indicate that non luminous zone in the flame has high. इससे क्या पता चलता है कि जो फ्लेम की नॉन ल्यूमिनस जोन होती है वो हाई टेम्परेचर की होती है, हाई टेम्परेचर होता है उसमें। In fact this part of the flame is the hottest part. ये पार्ट क्या होता है फ्लेम का, सबसे ज़्यादा हॉटेस्ट यानी कि सबसे ज़्यादा गर्म पार्ट होता है। Different zones of candle flame. अब है कैंडल फ्लेम की डिफरेंट जोन, मतलब जो भी फ्लेम होती है उसकी डिफरेंट जोन। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये, different zones of candle flame, हर बारी एग्जाम्स में ये पूछा जाता है। देखो आउटर जोन क्या है, इसमें आउटर जोन प्रेजेंट है। आउटर जोन देखो सबसे पहले क्या आता है इसमें, outer zone of complete combustion blue, जो सबसे बाहर की जोन होती है वो कैसी होती है, पूरा तरह से जल रही होती है वो, ठीक है, ब्लू कलर की भी होती है। Middle zone partial combustion yellow, और जो मिडल जोन होती है वो कैसी होती है, येलो कलर की होती है। Innermost zone unburnt wax vapour black, और जो मिड, अ, सबसे अंदर की जोन होती है वो कैसी होती है, ब्लैक कलर की होती है, ठीक है।
ये वैक्स होता है जो जल रहा होता है, कैंडल वैक्स। लीस्ट हॉट, सबसे अंदर की जो जोन होती है वो थोड़ी कम गर्म होती है। मॉडरेट मिडल जोन होती है वो मॉडरेटली हॉट होती है, थोड़ी सी हॉट। और हॉटेस्ट पार्ट जो सबसे बाहर की जो लेयर होती है वो सबसे ज़्यादा गर्म होती है। ये जो आपका कैंडल फ्लेम का जो डायग्राम है ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मैक्स हर बार इसको एग्जाम में पूछा जाता है। Goldsmith below the outermost zone of a flame with melting blow pipes of melting gold and silver. देखो जो गोल्ड स्मिथ होते हैं, जो सुनार होते हैं, ज्वेलर जो ज्वेलरी बनाते हैं, वो जो सबसे आउटर मोस्ट लेयर होती है फ्लेम की उसको यूज़ करते हैं गोल्ड और सिल्वर को मेल्ट करने के लिए। Why do they use the outermost zone of the flame? वो ऐसा क्यों करते हैं? सबसे आउटर मोस्ट जोन जो फ्लेम की होती है उसको क्यों यूज़ करते हैं गोल्ड और सिल्वर को वैक्स मेल्ट करने के लिए? क्योंकि जो सबसे ज़्यादा आउटर मोस्ट लेयर होती है वो सबसे ज़्यादा गर्म होती है। ठीक है, तो कैंड फ्लेम के हमारे को पार्ट पता लग गए हैं, outer zone, middle zone, innermost zone. ठीक है, जो सबसे इनर जोन होता है वो लीस्ट थोड़ा मतलब सबसे ज़्यादा कम गर्म होता है, और जो मिडल पार्ट होता है वो थोड़ा हल्का गर्म होता है, और जो हॉटेस्ट पार्ट होता है वो सबसे ज़्यादा मतलब जो बाहर का पार्ट होता है वो सबसे ज़्यादा गर्म होता है। ठीक है, नेक्स्ट टॉपिक हम नेक्स्ट क्लास में पढ़ेंगे।